अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी और बहुत ही क्रिस्पी और डिलीशियस सी रेसिपी जो हर किसी को पसंद आएगी। हम बनाने वाले हैं आज soyabean ke kabab जो बहुत ही कुरकुरे बनने वाले हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने soyabean लिया है और इसको दो घंटे पहले मैंने पानी में भिगो के रखा था। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे गर्म पानी में भिगो के रखिए। आधा घंटे में ये भीग के रेडी हो जाते हैं। और ये मैंने साबूदाना लिया है आधी कटोरी। ये भिगोने के बाद आधी कटोरी हुआ है, मैंने थोड़ा सा लिया था जो फूल के इतना हो गया है। साबूदाना अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाना चाहिए। दोनों को दो दो घंटे मैंने भिगो के रखा था, दो घंटे पहले। अब इसको रख देते हैं साइड में। मैंने चार से पाँच मिर्च ली हैं, हरी मिर्च, पाँच से छः कली लहसुन लिए हैं और ज़ीरा लिया है एक चम्मच। इसे अच्छी तरह से पीस के ले लेंगे। ये मैंने पीस के ले लिया है। अब जो soyabean है उसे हम ले लेंगे। soyabean को अच्छी तरह से इसका पानी जो है निचोड़ के ले लेंगे, क्योंकि हम कबाब बनाने वाले हैं इसलिए हमें इसमें पानी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए हम इसे अच्छी तरह से निचोड़ के ले लेंगे और इसे बारीक पीस के ले लेंगे। ये मैंने पीस के ले लिया है मिर्च, लहसुन और ज़ीरे के साथ इसे अच्छी तरह से बारीक। अब इसमें हम साबूदाना ऐड कर देंगे। साबूदाने का पानी हमें अच्छी तरह से स्ट्रेन करके ले लेना है। बाइंडिंग के लिए हम डाल रहे हैं बेसन। मैंने तकरीबन तीन चम्मच में इसमें बेसन ऐड किया है। अभी दो चम्मच डाला है, बाद में एक चम्मच डाली थी मैंने। थोड़ा सा गरम मसाला लिया है मैंने, आधा चम्मच जितना लिया है गरम मसाला। नमक भी मैंने ऐड किया था आधा चम्मच। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे रख देंगे पाँच से सात मिनट के लिए साइड में ढक के। पाँच से सात मिनट के बाद मैंने इसमें थोड़ी सी कोतमीर कट कट के ऐड कर दी है। थोड़ा सा कड़ी पत्ता है जिसे मैंने बारीक अच्छी तरह से काट के इसमें डाल दिया है ताकि इसका फ्लेवर जो है अच्छी तरह से इसमें आ जाए। कड़ी पत्ते का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बाद में मैंने एक चम्मच डाली हूँ बेसन का आटा और मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स करके अब कबाब के शेप दे दूँगी।
ये मैंने सारे कबाब बना के रेडी कर लिए हैं। मैंने इतनी इसकी थिकनेस रखी है, आप अपने हिसाब से रखें। आप कोई भी शेप इसे दे सकते हैं। तवे पे तेल गरम करके ले लिया है मैंने। तेल जब गर्म हो जाए तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो करने के बाद हमारे कबाब इसमें ऐड कर देंगे। स्लो फ्लेम पे हम कबाब को एक साइड से होने देंगे, फिर दूसरी साइड पलट देंगे। दूसरी साइड से भी हम लो फ्लेम पे ही इसे पकाएंगे। दोनों साइड से लो फ्लेम पे पकाने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को फास्ट कर दिया है और इसे दोनों साइड से अच्छी तरह से इसका कलर आने तक के, गोल्डन कलर आने तक के मैं इसे फास्ट गैस पे फ्राई कर लूँगी। और अब मैं इसे निकाल लूँगी। हमारे कबाब बन के रेडी हो गए हैं। ये मैं इसे सर्व कर रही हूँ। देखिए कितने शानदार कबाब हमारे बन के रेडी हो गए हैं, soyabean ke kabab. ये बहुत टेस्टी बनते हैं, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके कबाब कैसे बने। ये जो हमने साबूदाना डाला है ना, ये इससे बहुत अच्छा क्रिस्प आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप लोग भी ज़रूर डालिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सपोर्ट करें सब्सक्राइब करके। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।